शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अम पदमावती पदमनेत्रे पदमासने लक्षमे दाना न भूलें आयनी वांचा पूर्णी रिद्धिसिद्धि जयाम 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 पुरू पुरू साह एकशड़ा मीरा छिए एक किली पद्रे तरक यार्णी खिरू झाकी जयाम जयाँ ऊवर्णीं को नचे मेराइकन एडिदिध ये धिस – रिवर्णी जयामने खविद्धिस कि अ हमोग थांगाइकन झाल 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 मुझे ना सुनने की आदत नहीं झाल और दूसरी बात हमारी ओगनाइजेशन में जो एक बार आ जाता है जो यजाधा तो गिद्क जिएए उसे जाद पार आ दूसर साख़े दो गई ये इस माओ लो आदेशन का है ये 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 याटर दूसरी ये ये लिए में अब आख वाहू यह गात्री सान्याल का आदमी है अपने एरिये में जैसुसी कर रहा था नाम क्या है तेरा किशन किशन कितने साल से काम कर रहा है उसके साथ छे साल से उस हरामी ने तुझे यह नहीं बताया कि माहिम से लेकर कुलाबा तक मेरा एरिया है मेरा मतलब रमा का नुवाग मारे का और जो दिश्मन मेरे एरिया में आता है न मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ता बेलकोल नहीं छोड़ता कि मैं झाल नहीर जाल कर दो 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 अगया गायत्री तेरा गधा मेरे इलाके में घास चरने आया था काट दिया मैंने उसे वो क्या है मुझे कुट्टे पालने का शोक नहीं वरना उसकी बोटी बोटी करके मेरे कुट्टों को खिला देता उसलिए पूरा के पूरा वापस भेज रहा हूं तिरा शुवचिन तक रमा कान्त वाग मारे ने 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 डालेंग तक्ची बहुत मजाया कल फिर मिलता हूं वाई झाल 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 बहुत चला लिये विदेशी फटा के अब इस देशी लोहे की धार तो देख झाल झाल याल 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 मौत के चुर्में के रफ़तार करने आया हूँ जो तुम्हारी जरीली शराफी कर्मर है दम है बात में बहुत दम है वैसे कितना वक्त होगया ड्यूटी जॉण करके हाँ क्यों प्रमोशन दिलाने का इरादा है प्रमोशन मिल भी जाएगा तो क्या उखाड़ेगा इंस्पेक्टर सिर्फ सिग्रेट पानी का खरजा निकलेगा बाक्की चिकेन और किच्छन का तो बंदो बस हम लोग करेंगे ना ये वीगा या भाई साब को मूँ दिखाए दे रहे इतने रुप्यों में तो दो सो लाशो का कफन भी नहीं आएगा माल डबल कर रहे है इतने तो चिता की लखडियों में जल जाएंगे ये बात है ये भीका साब को इतना माल दे कि वो दो सो मुर्दो का श्राद भी हो जाएंगे और साब की दिवाली अब दिवाली तो मैं तब मनाऊंगा जब तो फांसी के फंदे पह छूलेगा अवे शाने वो फईली वार मेरे गरीब खाने में आया ना इसलिए मैं कफसे तेरी वगवग सुन रहा हूँ अभी एक बात सुन सुमडी में पत्ली गली काट वरनना वो दो सो मुर्दों के साथ तेरी भी लाज जाएगी उदर तु मेरा नाम जानता है ना मुन्ना भाई आउट कि अशाओ कि अशाओ तु मैं कि अे कमाका आई कि अशाओ कि अशाओ तु everybody कि मन्ना पा condemn क्रीज New दुए मेशना इसकैंड़ कर दो हो दो दो कर दो कर दो दूआ हो दो अप्ट आपने मुझे याद किया अगर कोई हमारे आदमी पर हाट डालने की जिवरत करें तो उसका अंजाम क्या होता है सिर्फ मौत तो जाओ और जाकर खत्म कर दो से कौन है वो बेवखूक जिसने आपके साथ ये बतमीदी किया है तुम्हारे एरिया का कोई सर्फिरा इंस्पेक्टर प्रताफ जिसने मुन्ना को गरफ्तार कर रखा है को शूटिमन केट मुन्ना रिलीस्ट क्या बात है खामोश क्यों हो सकसे ना वर्दी पहन कर किसी वर्दी वाले को मारना नामुम्किन है मेडम ये तुम्हारा फैसला है या मजबूरी सिर्फ मश्वरा मतलब ये मेडम के जो काम सुई से हो जाए वहां तलवार चलाने की क्या दरूरत है मुन्ना तो रहा होई जाएगा लेकिन उसके बाद इंस्पेक्टर प्रताबी खामोश नहीं रहेगा वह सुबूत और गवाईयां एकटा करने के लिए उन 200 आद्मियों के पास जरूर जाएगा जो मुन्ना की शराब पीकर अब तक मरे नहीं बलके जिन्दा है आप सिर्फ पदमवती हॉस्पिटल के डीन गुपता की जबान बंद करवा दीजे बागी मुझ पर शोड़ दीजे मैं सब समाल लूँगा यह क्या है कीमत कीमत किस बाट की आपका अपनी रिपोर्ट में सिर्फ इतना लिखना है कि जो 200 आदमी आपके अस्पिताल में मरे वो जहरीली शराब की वज़े से नहीं अलकी फूड पॉजनिंग की वज़े से मरे हैं मैडम मैं एक डॉक्टर हूं कसाय नहीं की गोस्ट और खाल पेच कर मैं पैसा कवा मैंटम मैं अपने हातों से तुमारे शराफ पी कंमरेवह लोगों पर कफन डाले ya उनकी लाशों से लिपट करोने वाले उनके बचे और धिवारूं पे सरप्टक करोने वाले उनकी विधवाये वंदें Pullay. और राइट, तीन लाख मैडम आप किम्मत लगाते लगाते थक जाएंगे लेकिन यह दॉक्टर अपने इमान का सौधा कभी नहीं करेगा नो प्राब्लम, जिस शम्शान में दो सो लार्शे जली हैं, वहां एक चिता और सही जान की धंकी दे रही है अब, एक डॉक्टर का काम है मौत से लड़ना, डरना नहीं पर मेरी एक कमजोरी है, मुझे ना सुनने की आदत नहीं झाल प्रताब मुन्ना को उसका वकील जमानत पर चुड़ा कर ले गया है और उसका दावा है कि मुन्ना का जहरीली शराब के हाथसे से कोई तालोक नहीं है तालोक है सर और मैं यह सच्चाई आपको थाबित करके दिखाऊंगा इंस्पेक्टर मैंने सच्चाई को तजुर्बे की कसोटी पर परक कर ही अपनी रिपोर्ट दिये मरने वाले सेरले शराब से नहीं फूर पॉईजन से मरे हैं सच्चाई को तजुर्बे के कसवड़ी पर परक्र नहीं बलकि अपने इमान को रिश्वत के तराज उपर तोल के तुमने वो रिपोर्ट बनाई है दो सो लाशो का सौधा किया है तुमने दो सो लाशो का अट लिसन डॉक्टर वो लाशे तो जलकर राख हो चुकी है मुनना के खिलाफ गवाही देकर हमें मौत को अपना घर नहीं दिखाना तुम किस कि चोखट में पहरा दोगे वो मौत बनके आएगा और लाशें बिचा कर चला जाएगा अभी तो हमारे घरों में शोक के दिये जल रहे हैं कानून की दलाली करके हमें अपने घर नहीं जलवाने हैं वा बस्तिवाल हुआ कानून की मदद करने को आप कानून की दलाली क्यते हैं यही सुनने आते हम पुलिस वाले तुमहारे गली और चोखट तक यही वर्दी मिलती है तुम्हें अपने काहरता का गंद थूगने के लिए वो जो मुन्ना की जरीली शराप पी कर मरे है उन मेंसे को भी मेरा रिष्टेदार नहीं था तुम मेंसे किसी का भाई था, किसी का बेटा था, किसी का पती था ममी, आपने इस्पेक्टर अंकल को क्यों नहीं कहा पापा किसी की शराप से मरे है तु आकेला ही तो आफसरे सारे शहर में जो जूर्म का नाम और निशान मिटा सकता है इंसाफ की देवी का आशिरवाद सिर्फ तेरे ही तो कंधों पर है ओफो मा, मेरे कंधों पर इंसाफ की देवी का ना सही लेकिन इस मा का आशिरवाद जरूर है जिसकी शिक्षा और आदर्ष इस वर्दी पर तारे बन कर चमक रहे है अगर मेरा फर्स तेरी ममता को ठेस पहुंचा रहा है, तो बोल मा, उतार दू इस वर्दी को बस तरी इसी बात से मुझे डर लगा रहता है, तरी जित से, जुनून से रोज सुबह जब तु घर से निकलता है, तो इसी बात पर दिल दढ़कता रहता है मेरा कि शाम को तु घर लौटेगा या नहीं, एक पुलिस ओफिसर की मा हो के ढरती है, पुलिस ओफिसर तो तू है, मैं सिर्फ एक मा हूँ, इंस्पेक्टर साहाब, आप, जी हाँ, मैं, मैं मुन्ना के खिलाव, कवाही देने के लिए तयार हूँ, लेकिन आप से एक बिंती है, इस मासूम के सर पर से बाप पेसा है, तो पहले ही उट चुका है, कल को अगर मुझे कुछ हो गया, तो आप वादा कीजी, कि इसकी जिम्मेदारी आप संभालेंगे, है बेन, ऐसा कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, बोल, नेरे खिलाब का वाई देगी? कुत्ते, तेरी वज़े से 200 आदमी मर गए, तेरी वज़े से मेरा पत्ती मर गया, हरामजादे, मैं गवाही दूगी आगे वताना, मैं गवताना, उन्ना भाई के खिलाब गवाही देगी या, आगे, आगे, पज्या आगे, प्जल भाई वाही दुगे, भाई मैं, आगे, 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 आगे. जो बंटी बंटी वह बुठो, बुठो है, मुम्मी, उड़ो है.... मुम्मी, दे गो इंसलेक्टर निगा. ममी, मैय, बैया, मेरा, मेरा मेर, मेरा, मेरा मल्टी, मम्मी कर्ष리 करता है वर्दी पहनने का ये मतलब तो नहीं कि तुम अपनी पोजिशन और पावर का नाजाइज इस्तिमाल करो जब तुम मुना के खिलाफ कोई गवाईया सुबूत नहीं ला सके जब तुम ये थाबित नहीं कर सके कि जेरीली शरावाले केस में मुना का हाथ है जब तुम उस मासूम लड़की के कातिलों का पता नहीं चला सके तो इन सब बातों पर परदा डालने के लिए तुमने बड़ी बेरहमी और चालाकी से मुना को मौत के खाट उतार दिया अब मैं तुम्हरे खिलाफ बहुत ही सखत एक्शन लूगा जब किसी बात का सबूत हो इसली बार मुझे कोई सबूत नहीं मिला और इस बार आपको कोई सबूत नहीं मिलेगा इसा आप पराबर जय हैंद पर इविद्व मेडम बड़ी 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 जणी यह हुआ अस इंस्पेक्टर का सारी मेडम मैंने कोशिछ दो बहुत किये हैंर लेकिन अब तक रतापका कुछ करने ही पाया है सारी मैडम मानने कोशिछ थो बहुत की लेकिन कुछ कर नहीं पाया पहुँआ है, मैंने कोशिश दो बहुत की, लेकिं कुछ नहीं पाया, नहीं कर नहीं रहा है आपने बहुत कोशिश की, लेकिं आपकुछ नहीं है सकसेना, तुमने एक दिन कहा था, कि जो काम सुई से हो जाए, तलवार चलाने की ज़रूरत नहीं तलवार चलाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन आज तलवार चलाने का वक्त आ गया है इस्पेक्टर, माता हुआ दा माही हुआ इस्पेक्टर, कहिए, वाट कान आ डू फर यू? पहर आग लगी है, और आप सो रहे हैं? आग मेरे पीछे? आग लगी है, टांग नमबर. क्या? सगवाम, इन्हें फायर ब्रिकट का नमबर दो. शटाब, मैं उस आग की नहीं, चुर्म की आग की बात कर रही हूँ. इन दहाडे, चोरी, डकैती, लूट मारमची है, और कानून मुह पे टोपी रखकर सो रहा है. कानून अपनी टोपी कहीं भी रखे, आप से मतलब? तमीज से बात करो. आप तमीज से बात कीजिए, क्या आप जानती हैं आप इंस्पेक्टर प्रताप से बात कर रही हैं? इंस्पेक्टर प्रताप? आप प्रताप है, तो वो? आम सॉरी, मेरा नम मोना है, मुझे कंप्लेंट लिखवानी है. जरूर आपको देखकर किसीने सीटी मारी होगी? नहीं. आख मारी होगी? नहीं. छेड़ा होगा? नहीं इंस्पेक्टर, मेरे घर में चोरी हुई है. चोरी? क्या चोरी हो आपका? मेरा कंगन. कंगन? जी हाँ, सोने का कंगन था, जिसमें असली हिरे जड़े थी. मेरी मा की इकलौती निशानी थी वो. उन्होंने मेरी शादी के लिए रखे थी. अगर वो कंगन नहीं मिला, तो मेरी शादी कैसे होगी? अरे, इसमें रोने की क्या बात है? आपकी शादी होगी, और धरूर होगी. लेकिन कैसे? मेरा कंगन तो छोड़े. आखिर थरकार हमें तंखा किस बत की देती है? सच, अब कितने अच्छे है. तेंक यू. लेकिन एक प्रॉब्लम है. क्या? मैं आपका कंगन पहचा लूगा कैसे? ओ हाँ. यह लेजिए. वो कंगन भी ऐसा ही है. और यह मेरा विजिटिंग कार्ट. अब काम हो गया? अब आपका कंगन मिल गया? मेरा कंगन क्या सच मुच मिल जाएगा? मिल जाएगा. थैंक यू सो मॉच. ओके, मैं चलती हूँ. बाई. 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 मेरा प्यार है चूड़ी जैसा. इसका और नच्छोर. यहां नहीं. वहां नहीं. हुजूर. हुजूर. मेरा ख्याल है आप शादी की तैयारी शुरू करी दीजिए. लड़की तो आपने देखी ली है और उसका काड़ भी तो है आपकी जेब में. हुबहू नकली कंगन महिला दूंगा. और जब तक लड़की को ख़बर होगी कि यह नकली है तब तक तो आप बाप बनी चुके ह मैं कहां कुछ कह रहा हूँ, मैं तो शादी की बात कर रहा हूँ. अरे आप इस हालत में क्या हुआ अजी दर्वाजे पर रिख्यर्यत पूछती रहेंगी या अंदर आने के लिए भी कुछ कहेंगी. ओ, आम सॉरी. आये. आये, आये. बैठिये. अरे रे, लेकिन ये सब हुआ कैसे? अजी कुछ मत पूछिए, वो तो भगवान के शुकर है कि मैं जिन्दा हूँ, वरना मुझे मारने में आपने कोई कसर नहीं छोड़ी थी. ये आप क्या कह रहे हैं? अजी सच कह रहा हूँ, आपके जाने के बाद हमने शहर के सारे चोरुचकों की लिस्ट मंगवाई. और एक-एक की हिस्ट्री जोग्रिफी चेक की. और सब को लॉक अप में ठूस कर, चूतों और लातों से, मुक्कों और बातों से, तॉर्चर की ऐसी बारिश की, ऐसी बारिश की, कि सारी की सारी गुंडा गिरी पसीने में बह गई गई. और आखिर गुंडे ने कबूर करी लिया. क्या? यही, क्या आपका कंगन उसे नहीं चुराए था? देखिए, यही है ने मों कंगन. लगता है आपने मेरी कंप्लेंट बहुत सीरियस ली ली है. कितने तकलीफ उठानी पड़े आपको इस कंगन के लिए? आजी कैसे नहीं उठा था? आगर डिपार्टमेंट की इज़त का सवाल था. आप खुश तो है अपना कंगन वापस पाकर. लेकिन यह खुश है तो मु अतलब यह इंस्पेक्टर साब कि आज सुभा जब मैं अपने कबड के सफाई कर रही थी, तब मुझे वो कंगन अपने कपड़ों में मिला. यह देखिए. कंगना पहिना दे सजन कंगना पहिना दे सजन तेरे नाम का वरना मेरा ये जोबन किस आम का यही सपना था हुजूर ओ यही सपना था हुजूर इस गोलाम का मैं तो कब से हूँ दीवाना तेरे नाम का कंगना पहिना देना कैसा जादो पिया तूने मुझे पे पिया मेरा जाने क्यों रहे रहके धर देशिया तेरी बिंदिया ने मुझे को तो पागल किया मेरा दिल ले गया गोरी जुमका तेरा जुमका बनवादे सरजन तेरे नाम का वरना मेरा ये जो बन किस काम का यही सपना था हुजूर इस गोलाम का मैं तो कब से हूँ धीवाना तेरे नाम का जिन्दगी में किया मैंने शामिल तुझे भाग आज अपना ही काति मुझे तुने नजरों ही नजरों में जटका है दिल तेरी उंगली के छले में अटका है दिल अचला मंगवादे सजन तेरे नाम का वर्ला मेरा ये जोबन किस काम का यही सपना था हुजूर इस गोलाम का मैं तो कब से हूँ दीवाना तेरे नाम का काम मुश्किल था तेरी नजर कर गई मुझे तेरी महाबत असर कर गई मेरी आखों में छाया है गजरा तेरा मुझे महका गया गोरी गजरा तेरा गजरा दिलवादे सजन रे गजरा दिलवादे सजन तेरे नाम का वर्ला मेरा ये जोबन किस काम का यही सपना था हुजूर इस गोलाम का मैं तो कब से हूँ दीवाना तेरे नाम का वो कंगना पेहना देना अरे? ओ, शिट! लगता है गाड़ी गरम हो गई है यहाँ, ऐसी कुछ लगता है एक मिनट, मैं देखता हूँ प्लीज फूफ ओ, नौ पान ही खतम हो गया मैं लेकिया तो प्लीज यहाँ प्लीज यहाँ अजया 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 कानून अंधा होता है यह तो सुना था लेकिन कानून के रखवाले भी अंधे होते हैं यह आज पता चला वर्नवा इंस्पेक्टर तुम्हारी जूटी महबत की जाल में फसकर अपनी जानना दे देता यह तुम्हारे काम की किमत नहीं है बलकि हमारी तरफ से एक मामूली तौफा है माफ कीजे गायतरी देवी मैं यह रुपए नहीं ले सकती लेकिन क्यों इसलिए कि इन रुपयों से मैं जिंदगी की वो खुशिया नहीं खरिच सकती जो इंस्पेक्टर की वज़ा से बर्बाद हो गई है इंस्पेक्टर प्रताप की मौत ही मेरी जिंदगी का मकसद था और मुझे उस तक पहुचने में आपने मेरी मदद की है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया कौन हो तुम किसके इशारे पर तुने मुझे से मौपत करना टक रचाये था कौन है वो लोग जिनकी तु कट पुतली है कितनी कीमत वसूल की थी तुने एक पॉलिस आफिसर को ठिकाने लगाने की पॉल वरना मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा यह धम क्या उन काहरों को देना इंस्पेक्टर जो मौत से जादा पुलिस से गरते हैं तु मुझे क्या मारेगा मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगी I'll kill you I'll kill you कोई क्या बिगाला सा मैंने तेरा क्यो मारना चाती हो मुझे तुम तुम मेरे भाई मुन्ना के कातिल हो तुम खोनी हो अच्छा तो तुम उस मुझरिम की बहन हो खबरदार जो मेरे भाई को मुझरिम कहा तो वो एक शरीफ और नेक इंसान था नहीं वो एक शरीफ और नेक इंसान नहीं था मजबूर और मासूम लड़कों से धंदा करवाता था वो कर्द और जुए के अटे चलाता था ऐसी कोई गली ऐसी कोई बस्ती नहीं जहापर उसकी शराब के अटे ना हो यह सब छूट है इल्जाम है कही सच है क्या सबूत है तुमारे पास कि दिन है अ अ उसकी खेर फूट मowski मर गए कि दो सु आधमी मर गए किपनी और था हो गई किसी का भाई मर गया किसी का बेटा मर गया कितने बच्चे हिती हो गए सारी बस्ती का सर्वनाश किया तेरे भाई ने तेरे भाई मुन्ना के वज़े से सारी बस्ती उजड़ गई है हाँ सिर्फ तेरे भाई मुन्ना के वज़े से मुना, मैं तुम्हें एक पोलिस ओफिसर पर कातिलाना हमला करने के चर्म में किरफ़तार करने आया हूँ इंस्पेक्टर मिराब। तुम्हें जो कुछ भी क्याना है, अदालत में क्याना है। और अदालत ये जानना चाहती है कि इसका जुर्म क्या है। बहुत संगीन जुर्म क्या है। इसने तेरे बेटे का दिल चुराया। जुर्म क्या है। फिर तो इसे शादी के बंधन में जकड़ कर उमर्केत की सजा देनी चाहिए। बोलो, बेटी, तुम्हें मम्ता की आदालत का ये फैसलम मंजूर है। क्या है। मैं हो तेरा तो है मेरी जानन दुनिया से अब डर ना क्या मैं हो तेरा तो है मेरी जानन दुनिया से अब डर ना क्या इतने हसी मोसम में इतने हसी मोसम में प्यार ना करे तो करना क्या मैं हु तेरी तुहे मेरा जानन दुनिया से अब डर ना क्या मैं हु तेरी तुहे मेरा जानन मैं हूँ तेरा तु है मेरी जानन दुनिया से अब डरना क्या मैं हूँ तेरा तु है मेरी जानन दुनिया से अब डरना क्या आजा आजा तुझे बाहों मैं में लेलू तेरी महकी जुलुफ से खेलू हां तम कर दे मिठी मिठी बागे दिल में बस जाएंगे मुला आते इतने हसी मोसम में इतने हसी मोसम में त्यार ना करे तो करना क्या मैं हूँ तेरी तु है मेरा ज़नन दुनिया से अब डरना क्या मैं हो तेरा तो है मेरी जानम, दुनिया से अब डर ना क्या दिल में आये जान बंचे, अगर तुम रहते हो जान बंचे जब से ओ गया है शुरू ये परसाना, हम को जीने का मिला है बहाना इतने हसी हो समने, इतने हसी हो समने, यार ना करे तो करना क्या मैं हो तेरी तो है मेरा जानम, दुनिया से अब डर ना क्या मैं हो तेरा तो है मेरी जानम, दुनिया से अब डर ना क्या कि याद है तुमने इसी छत के नीचे एक दिन खड़े होकर कहा था, कि इंस्पेक्टर प्रताप की मौत तुम्हारी जिंदगी का मकसद है, और आज उसी इंस्पेक्टर के साथ तुम महबबत के गीत का रही हूँ, प्रमाइंस कर रही हूँ, अरे तुम यह भी बूल गई कि वो हमारा दुश्मन है, तुम्हारा दुश्मन है, तुम्हारे भाई का कातिल है वो, मेरे भाई का कातिल वो नहीं, तुम हो गायतरी देवी, तुम, ना तुम उससे शराब का धंदा करवाती है, ना उसकी शराब में जहर होता, और ना ही वो प्रताप की गोली से मारा जात अरे तुम्हारा भाय तो उसी दिन मर जाता, जब वो बेकारी और भूग से तंग आकर खुद कुछी करने जा रहा था मैंने उसे करीबी के दलदल से निकालकर एक शंदार जिंदगी दे थी लेकिन मौत ऐसी, जिस पर आसू बहाते हुए उसकी बहन को भी शर्म आ जाए गायतर दिवी, आपने पाप की दौलत से दीवारें तो बहुत उची बना ली लेकिन ये दिवारें इतनी मजबुत नहीं कि कानौन का हाथ उसे तोड़कर आपकी गर्दन तक न पहुंच सके एक दिन आपका भी वही अंजाम होगा जो मेरे भाई का हुआ है अच्छा गायतर देरी की मूत अच्छा कानौन नहीं, मेरा कोई कुछ नहीं बिगार सकता, कुछ नहीं अरब, उसकी चिता के लिए आजमों का इंतजाम कर ले क्योंकि काच बका सूरज नहीं देख पाल गाते रवो इंस्पेक्चर अरब, इंस्पेक्चर अरब, इंस्पेक्चर अरब, इंस्पेक्चर अरब, इंस्पेक्चर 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 सब्सक्राइब कि खबरदार जो के कदब बढ़ातो इस लड़की का ख्लाँ का के रखतों का ईहिए मैं चलगाने चला चल जाओगे वरली वो जगे खतुरे से खाली रहे है पुलिस का सत पैरा है जग्राल मैं तुम्हारी दोस्त हूँ इसलिए कह रही हूँ मेरे साथ चलो क्या बात है बहुत खुश दिखाई दे रही हूँ यह खुशी उस कारणामे की है जो तुम आज तक नहीं कर पाए मतलब रमकान इस शहर पर राज करने का सपना तुम पिछले 20 साल से देख रहे हूँ लेकिन कामियाब नहीं हो सके क्योंकि गाहितरी के होते हुए तुम्हारी पोजिशन वैसी ही है जैसे शेरनी के सामने वी दड़की होती है अरे तु धतुरे का बीश खाकर आई है या खसकस का फूल जो ऐसी उल्टी सीदी बाते कर रही है नाराज क्यों होते हो डालिंग तुम्हारी रास्ते की दीवार हटाने के लिए मैं बारूत का धेर अपने साथ लेके आई हूँ और अब आप इसे इंस्पेक्टर प्रताब के पास ले जाएए वो इससे काहितरी के खिलाफ हर बयान उगुलवा लेगा और फिर काहितरी को मौत के परवान से कोई नहीं बचा सकता और सर आपको इस शहर के बेताज बादिशा बनने से कोई नहीं रोक सकता काहितरी का आटमी है तुँ कि रमाकान नाम है मेरा रमाकान वागमारे आदमी बहुत कराब हूं लेकिन पुलिस का दोस्त हूं इसलिए इस आदमी को तेरे पास यह वह हरामी है जिसे गायतरी ने तुझे खलास करने के लिए भीजा था हलो नमस्ते गायतरी देवी जी हलो हलो भॉंकने की जरूत नहीं कुट्टों की आवाज में अच्छी तरह पहचानती हूं कुट्टा की नहीं मौत की आवाज है गायतरी देवी मेरे लिए गालिया तलाश करने से अच्छा है कि आपने लिए भागने का रास्ता तलाश कर हां क्यूंकि इस वक्त तेरा खास आदमी जगराल जगराल पुलिस की इंक्वाइरी रूम में हैं हाँ वही वही जिसे तुने इंस्पेक्टर प्रताप को खतम करने के लिए भीजा था इससे पहले कि वो तेरे खिलाब बयान दे जाकर छुडा ले उससे वरना तुझे फासी के फंदे से कोई नहीं छुडा पाएगा आओया जगराल जाएगा लेकिन गाईत्री देवी के खिलाफ बयान कभी नहीं देगा नहीं बताएगा नहीं बताओंगा आई बताहोंगा आई आए नहीं बताहोंगा गोगी के, अपार आपगए। यट कर पार आपगए। कर दो आपगए। अपार दापगए। यब तंगर अपार दो यब तंगर पता तो किसका आदमी है नहीं बताओंगा पता तो किसका आदमी है पता इस्पेक्टर प्रवाकर क्या हुआ सर ट्रावा तो हमने बहुत अच्छा किया था मागर साले ने जबान नहीं खोली हाई डार्लिंग अरे चला है डार्लिंग तेरा आइडिया बिल्कुल फ्लॉप निकला क्या फाइदा हुआ जगराल को पुलीस के हवाले करके ना उसने गायत्री के खिलाप मूँ खोला और ना गायत्री गिरफ्तार हुई अच्छा होता साले को काट के गायत्री के सामने फेक देता तो कम से कम दिल को तो तसल्ली मिलती कि अच्छा हुआ है झालीज झालीज को जालीज। कि झालीज जाओगे जालीज। सुटतों प्रिटन कि झालीज। कि झालीज को झाली झाली? मैडम मैं पुलीस की मार खाकर तूट चुका हूँ अब मुझे यहां से निकालीजिये मैडम मुझे और बरदाश नहीं होता किसी भी तरह निकालीजिये मुझे यहां से निकालीजिये जग्राल जग्राल यह सब यह सब कैसे हो जग्राल हां बोलो बोलो जग्राल गायतरी देवी अवलना स्टेटमेंट क्लेपे पर लाओ यह जिए अरो बापरे, चालिंग तुम तो पसीना पसीना हो गए चोटी डार्लिंग, यह बारूत की नली जब खोपड़ी में चिपक जाती है ना तो बड़ो बड़ो की पतलुन गिली हो जाती है, मेरा तो सिर्फ थोबडा गिला हो गया लेकिंग डार्लिंग, यह गायतरी का मुखवटा पहन कर कहा गई थी? पुलीस के आखों में धूल जोकने सर, इसमें जगराल का रेटिन स्टेटमेंट है, जो उसने मरने से पहले दिया था चाहितरी सान्याल के कहने पर उसने मुझे मारने की कोशिश की और पगड़ में पर गायतरी सान्याल नहीमात के ख़त तार दिया जगराल के इसी बयान के बुनियाद पर मैं काहितरी सान्याल को किरफ़तार करने जा रहा हूँ Wish you all the best Thank you, sir अलो हां गायतरी जग्राल का क्या हुआ उसे अब तक छोड़ा क्यों नहीं मैडम जग्राल तो मर चुका है और मरने से पहले उससे इंस्पेक्टर प्रताप को यह बयान दिया है कि आप ही इसकी गातिल है क्या पक्वास करें हूं वो वो आपको गिरिफ्टार करने हैं आपके बंगले आ रहा है काहित्री सान्याल काहित्री आज तुझे कानून की गिरफ्ट से कोई नहीं बचा सकता पाप और गुनाव की यह दिवारे अब तुझे जारा देर तक नहीं चुपा सकेंगी अपने आपको कानून के हवाले कर दे परना ऐसा नहों कि जिसके हाथों में मैं हदकडिया पैनाने आया हूं उसी के लाश पर कफन डाल कर ले जाना पड़े तेरी मौत तेरे पीछे खड़ी इंस्पेक्टर दूख लेजाए आपको कानून का था जारा आपको कि अपड़े थांगी अपनी आपको बादा दे जान आपको कि अपको का अपको का नहीं है कर दोख़ों आपको अपको कि जुटी वर थाईस डे परेजन नला सका पर इतनी दिर कर दी, रोते-रोते सो गया बैचारा ओके, ओके, बेटे का जनम दिन मुबारक हो आपको भी मुबारक हो थैंक्यू आपको भी मुबारक हो आपको मुबारक हो आपको मुबारक हो कर दो कि दो औरे कर दो कर दो होर्फ यह यह हलो इंस्पेक्टर यह यह आ इनका यह है जी मेरा नाम श्रीदेवी है जी मैं ही वो लड़की हूँ जो हवल्दार देवनन से शादी करना चाहती है मैं उसके चालचलन और इंकम के बारे में पूछने आई हूँ चालचलन काता बहुत अच्छा है वो मैं गैरेंटी लेता हूँ और शरीफ भी है और अपनी ड्यूटी पूरी इमांधारी जेने बाता है इमांधारी से क्यों नहीं मेरा मतलब है कि पुली स्टेशन और इमांधारी आप बजाग कर रहे है ना नहीं बिलकुल नहीं नहीं अच्छा जी वो रहता कहा है यहीं पुली स्कॉलनी में अब वो काम आता है कि इतना है कि अपना घर ले सके क्यों टेबल के नीचे की कमाई नहीं है क्या बिलकुल नहीं बिलकुल नहीं रिश्वत को तो हराम समझता है वो हराम समझता है तो फिर मेरे सिंदगी हराम हो जाएगी इस्पेक्टर साव क्यों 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 वो रिश्वत नहीं लेगा तो मुझे खि बाकी खर्चा कौन करेगा, पड़ोजी, नहीं वने, मैं ऐसे भुकर से शादी नहीं कर सकती, मैं तो चली, मेरा डिल तोड़का मर्जा, मैंने श्री देवी, मेरी मादुरी दिख्षित, मेरी मन्दाक नहीं, मेरी मदुवाला, मेरी तुरुआ, बड़ी मा, अंकल कब आएंग बस आते ही होंगे पंटी अंकल, ये सब किसके लिए परसदे बॉय के लिए, हपी परसदे अंकल, जिल ले लुग क्या क्या लाए हो बताओ बताओ एक में तो है चोकलेट्स एक में है हीमेन की गन एक में है ट्रेन और एक में है जीन्स और जैकेट, और क्या चाहिए बोल? बताओं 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 बता दे आटी आग लगा के चले हो कहाँ पास तो आओ ऐ जाने जा आग लगा के चले हो कहाँ कहने को मौसम बरफिला है सासों से देखो निकले धुआ शाम का सूरज धली नगार किम्ठी मा रही है बस्तिया शाम का सूरज धली नगार किम्ठी मा रही है बस्तिया आज गए में रह गईी आज गए में रह गईी हर दम परीगा रुकना यहाँ आज लगा के चले हो कहाँ पास दुआओ ने जाने जाँ शाम का सूरज धली नगार किम्ठी मा रही है बस्तिया अगार कैसे बस्तिया कि अगल झाज़ी नेचे कि अगए में रही है जाम आज़ी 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 वार्ट कि अगए में रहाँ जाम कि में रहाँ देखो तुमको यार है, रोका पहली बार है, इस तरह न तरसाओ, पहला पहला प्यार है देखो तुमको यार है, रोका पहली बार है, इस तरह न तरसाओ, पहला पहला प्यार है बाहों में तेरी दुन्या मेरी, बाहों में तेरी दुन्या मेरी, अद्मों में तेरी मेरा जहाँ आग लगा के चले हो कहाँ, पास दुआओं ए जाने जाँ शाम का सूरज घली नगार, तिम्ति मा रही है बस्तिया देख के तेरी नजर हो रही हूँ बेखबर, अच्छा तो लग रहा, फिर भी लग रहा है गर देख के तेरी नजर हो रही हूँ बेखबर, अच्छा तो लग रहा, फिर भी लग रहा है डर जाने किधर लेके चला, जाने किधर लेके चला, रंगिन खाबों का ये कारवा शाम का सूरज घर्मे नगा, तिमते मार इहें बस्तिया आग लगा के चले हो कहा, पास दुआओं के जाने जा जाने झाने जाने का लेके चलाकैंग पू highly लेखबर् हो वर cev का बात्लित तर जह में बस्तिय काजнова भी वर के चला हो किषने की घर्मे बस्तिया종़ों का ay आओ तो फिर घूम ले, मस्ती में हम जूम ले, कर बहा न मौसम का हम लबों को चूम ले प्यार के सागर का अंत ने हूँ कितना गहरा है रूप का कुवार शाम का सूरज जले नगार, तिम के मा रही है बस्तिया आग लगा के चले हो कहाँ, पास तो आओं पे जाने जाओ हाँ जगल में रह गई, हाँ जगल में रह गई, हर दम करेगा जुकना यहाँ किरफ़ा जाओ जगल में रह गई, हाँ जगल में रह दाए तार्य उर्ण में रह वार जगल में रह जगल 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 मुक्तारि अंकल, बड़ी मा, बड़ी मा, देखो अंकल, टीवी पे आ रहे हैं, अच्छा, अपन लिया, कि गायत्री सन्याल को सौनरें तक पुली स्दिमान में रखना जाने, गायत्री सन्याल की तंसनी स्वेज गिरिफ्तारी के कारण, शहर के सभी प्रतिष्टान बंद रखे, गायत् हमाजी की तंसना जाने की स्वेज लि जाने की सन्याल लिए. प्रत प्रत देशा में काही है, कर दो देकी स्वेज उन्याल के दिमाल के सकल अश्याल इसकते। येलो, फुन्दा, फुन्दा पहचा ना मुझे, किसे भूल जकती उस जहरे को अपनी जिन्दगी डालाई थी तुम्हारे दामन में और उस जिन्दगी की इफासद की है मैंने अपने सब कुछ दाओ उपर लगा दिया है अपनी आखों से देख चुकी हो, मिल चुकी हो अपने बेटे से शाल मैं उसे वो शिक्षा नहीं देपाते, जो तुम्हें उसे दिया है लेकिन मैं अपने आपको गुनेगार महसुस कर रही हूँ तुम्हें इन सलाखों के पीछे पहुचाने की जिम्मेदार मैं हूँ काश, मैंने तुम्हारे बेटे को इंस्पेक्टर न बनाया होता नहीं भैं, नहीं जज का पोता है वो खानून के रास्तेपतों से चलना ही था तो फिर तुमने यह रास्ता क्यों अपनाया जिसने तुम्हें सलाखों के पीछे खड़ा कर दिया इस कहने के पने नहीं पर्टो तो अच्छा है पर नातीप का सहलाब वो खुचिया महा करने जाएगा जो इस महा को अपने बेटे से मिलकर हुई है मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश एक मा तो बेटे से मिल चुकी है लेकिन एक बेटे को उसकी मा से मिलाना बागी है नहीं बेहन नहीं ऐसे खरती मत करना अन्दा मेरे गुनार उसकी बड़ती को दाग दाग करतेंगे उसका करव, उसका समान सब कुछ मिट्टे में बिल जाएगा इन वासलों को कम करने की कोशिश मत करतेंगे मेरे लिए सिर्फ यही तसलिक काफी है कि मेरे गुनाओं का फैसला मेरे बेटे के हाथों होगा यह इंसाफ नहीं अनर्थ होगा गायत्री अनर्थ होगा मैं एक माह को उसके बेटे के हाथों फासी नहीं लगवा सकती यह पैप मैं नहीं होने दूंगी नहीं होने दूंगी तुम्हें कासा में उस मम्ता की जिसके आचल तले 20 साल से मेरा बेटा पल रहा है इस सच्चाई को उसके माते का कलंग ना बनाओ मैं मुस्कुराते हुए फासी तो चड़ सकती हूँ लेकिन उसके माते पर शर्मंदी की का पसीना नहीं देख सकती नहीं देख सकती जब जब उत में मां कहेकर पुकारेगा मैं समझोंगी कि वो मुझे आभास दे रहा है अब मुझे यकीन है कि तुम मुझे यह खुशी नहीं चीनोगी मुझे बादा करो कि तुम उसे यह सचाई कभी नहीं बताऊगी बादा करो नमस्ते जी ओ शेरनी के आखों में आसूग अरे लेकिन आसू बहाने से कानी थोड़ी ही मिठ जाएगी वैसे तो मैं उस इंस्पेक्टर को मिलने आया था जिसने गायत्री सन्याल को गिरफ़तार किया लेकिन यहां आने के बार अभी अभी तुनाई दिया कि एक बेटे ने अपनी मा को गिरफ़तार किया है मुन्ना के शराब में जहर मैंने ही मिलवाया था, ताकि कानून उसके कंधों पर खड़ा होकर तेरी गर्दन तक पहुँच सके हरामजादे, तो यह सब साज़श तेरी थी, उन बे गुनाहों का कतल तुने किया था, वै तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूँगी यह डायलॉग तु बहुत बार बोल चुकी, लेकिन मेरा कुजी भी नहीं उखाड सकी, अब तो तु मेरा बाल भी नहीं नोश सकती, बाल, बाल सुन, अगर तुन्हें अपने आपको बचाने या छुडाने की कोशिश की न, तो मैं तेरे सुपुत्र को बता दूंगा, कि जिस आउरत को तुने गिरफतार किया है, वह और कोई नहीं, बलकि तेरी पुझ्य माताजी है, माता चाल, जुप और फिर वही होगा जो डायलोग अभी तुने उस आउरत को बुला था ना कि तेरे बेटे की वर्दी तेरे गुनाओं से दागदार हो जाएगी और तेरा वो उसका गर्व गर्व और अभिमान मिट्टी में मिल जाएगा इसलिए हे घायल शेरनी ए शेरनी इस पिंजरे से बाहर निकलने की कोशिश नहीं करना है मैं जो कहूंगा सच कहूंगा सच की सिवा कुछ नहीं कहूंगा इस्वेक्टर परताब आपने गाहितरी देवी को जग्राल के खून के लजाम में ग्रफतार किया है जी हाँ यह खून कब हुआ? 21 दिसमबर रात के धाय बजे पुलिस लॉक अप में आप ड्यूटी पर थे? जी हाँ, मैं ड्यूटी पर था लेकिन उस वक्त यानि के रात के धाय बजे मैं पुलिस टेशन में नहीं था नोट इस पॉइंट यॉर आनर रात के धाय बजे इंस्पेक्टर परताब पुलिस टेशन में मौझूद नहीं थे तो क्या आप बता सकते हैं इंस्पेक्टर परताब की उस वक्त आप कहां थे? 21 दिसमबर की रात तो बचकर पच्चीस मिनिट पर पुलिस टेशन के कुछी दूरी पर एक बॉम ब्लास्ट हुआ हम मौकाय वारदात पर गए वहां जाके पता चला कि ये ब्लास्ट पेट्रोल बॉम से किया गया था पुलिस टेशन वापिस लोटने में हमें 15 से 20 मिनिट लग गए इसे बीच काहितरी सान्याल जग्राल का खून करकर भाग चुकी थी मरते हुए जग्राल ने हमें बताया कि ये ब्लास्ट पेस्पुलिस का ध्यान पटा निकली किया गया था इसका मतलब यह हुआ कि जग्राल की मौत का कोई भी चेश्मदीर गवा नहीं है जी और इस कतल के मुकदमे का एक मात्र सुबूत है जग्राल का बयान जी क्या वो बयान आप अदालत में पेश कर सकते हैं काहितरी सान्याल की गिरफतारी से पहले वो स्टेटमेंट की फाइल मैंने कमिशनर साहब के हवाले कर दी थी मैं कमिशनर साहब को विटनेस वॉक्स में बुलाने की इजाज़त चाहता हूँ इजाज़त है कमिशनर सक्षेना अदालत में हाजिर हो कि मैं भगवान को साक्षी मान कर ये सौगन खाता हूँ कि जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा कमिशनर साहब इंस्पेक्टर प्रताब के मताबिक जगराल की स्टेटमेंट फाइल इन्होंने आपके हवाले की थी मैं आपसे वो फाइल अदालत में पेश करने की गुजारिश करता हूँ यार अनर मैंने अभी अभी गीता पर हाथ रखकर सच कहने की सोगन थाई है कि नौट एड़ यार अनर मुझे अफसोस है कि यह कानून की वर्दी पहन कर भी जूट बोल लाएं आदालत को धोका दे रहा हैं सच्छा ही है कि इन्होंने मुझे कोई फाइल ही नहीं दी कमिश्टर तूच बहुत है कमिश्टर जोत बहुत है कमिश्टर मेल फायल तूशीगा इस century turkey में धोड़ बदी पायल को मुझे चोड़ा मुझे कि इस बात का अदालत को कोई सुबूत नहीं मिला जिससे ये साबित हो सके कि गाहितरी सानियाल ही ने जगराल का खुन किया है इसलिए अदालत गाहितरी सानियाल को बाइज़त बरी करती है गाहितरी कहा है कि नमस्ते गाहितरी देवी तुमने यहां आने की हिम्मत कैसे की साब के बिल में हाट डालने की हिम्मत वही करता है जिसको उसके काटे का मंत्रा आता है और वह मंत्र है मेरे पास यह फाइल है यह वही फाइल है जो कोट में दाखिल ना होने की वज़े से तु फासी पर लटकते लटकते बच गई यह फाइल तुम्हारे पास मेरे पास जिस तरह कोठे पर बैटी तवायफ को दाम देकर कोई भी खरीच सकता है उसी तरह तुम्हारे उस बिकाव कमिशनर को मैंने मूं मांगी रकम देकर यह फाइल खरीद ली तुमने बहुत बढ़ी गलती किया है रमाकांद इस में फाइल के साथ यहां आधए गलती नहीं गायत प्री देवी अखल्मंद depende इसलिये तो यह फाइल देने मैं खुद आया हूं कि तता कि तुम्हें यकिन हो जाए कि इस फाइल के असली कॉपी मेरे पास है तुम मुझे ब्ल душ करना चाहते हो नहीं ब्लैक मेल के लिए तो मेरे पास मा बेटे वाला एमोशनल लफडाई काफी है तो फिर तुम क्या चाहते हो पिर छाती पर मूंग दलना चाहता हूँ अपनी आउकात में रहकर बात कर रहा मकांथ ए चिल्ला मत नीचे सूर में बात कर नीचे सूर में और में जो कह रहा हूँ, उसे सुनती जा आज से तेरे जितने भी काले धंदे है उस पर मेरा राज होगा यहने नाम तेरा और काम मेरा यहने के foreground में तू और background में मैं और मेरे यह सब काले धंदे तेरा बेटा तेरे एक फोन के इशारे पर बड़ी आसानी से करेगा मेरा पेटा एक इमानदार पुलीस आफिसर है वो ये काम हर्गिस नहीं करेगा करेगा जरूर करेगा उसका भी तोड़ है मेरे पास उसके घर में एक छोटा बच्चा है बंटी नाम का वो उस बंटी से बहुत प्यार करता है और मैंने उस बंटी को उठा लिया है लेकिन तुम उसे फोन करके बोल दो कि बंटी तुम्हारी गिरफ्ट में है वो जरूर तुम्हारा काम करेगा कर दोड़ है कर दोड़ है गद्दारी क्योंकि मेरे साथ है मुझे माफ करतीजिए हमारे यहां गद्दारों की सजा मौत होती है सिर्फ मौत नहीं मेडम मैं जिन्दगी भर आपका पफादार रहूँगा वाग मारे से आपको वो फाइल भी लाकर देदूगा बस एक बार मुझे माफ करतीजिए एक बार एक शर्त है क्या तुम्हें माफी नामा लिखकर देना होगा मुझे मज़ूर है मौव मौव येस मैडम लिखो मैं कमिशनर सकसेना एक देश द्रोही हूँ मैं कमिशनर सकसेना एक देश द्रोही हूँ मैंने अपने फर्स के साथ खद्दारी की है मैंने अपने फर्स के साथ खद्दारी की है कानून के साथ खद्दारी की है मुझे जीने का कोई हक नहीं है मुझे जीने का कोई हक नहीं है मुझे जीने का का कोई है क्या किया आपने अटूत तकली क्यों किया आपने क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आलिशान महलों में रहने वाली इस काहितरी सान्याल ने मुझे इन बेचेन लेहरों और बेजान पत्थरों के बीच क्यों बुलाया है क्योंकि इस वक्त मेरी जिंदीगी इन ही दो चीजों में बठे हुई है जस बात हैं जो लेहरों की तरह उमढ़ना चाहते हैं लेकिन हो इन बेजान पत्थरों की तरह खामोश हैं क्या यह मुम्किन नहीं कि तुम कुछ देर के लिए अपने आपको इंस्पेक्टर ना समझो और मैं अपने आपको गायतरी सन्या बेकार की बाते छोड़ो और यह बताओ मुझे यह किसलिए बुलाया है ट्रक्स का एक बहुत बड़ा कंसाइनमेंट विरार की खाड़ी पर उतरने वाला है तुम्हें वो कंसाइनमेंट चेकपोस से क्रॉस करवाकर गोड़ बंदर पहुंचाना है तुमने यह कैसे सोच लिया कि मैं यह काम करने के लिए तयार हो जाऊँगा एक पुलीस आफिसर शादी जर्म करने के लिए तयार ना हो लेकिन वो इनसान जरूर तयार होगा जो बंटी को सिंदा देखना चाहता है अरे यार प्रताप कहां से आ रहे हो प्रताप तुमारे लिए फोन आया है हलो प्रताप हमारा यह बैंग लेकर बैंडरा के काफे सी साइड के पास पहुंचो जल्दी प्रताप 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 जल्दी प्रताप जल्दी प्रताप प्रताप जल्दी प्रताप जल्दी प्रताप जल्दी काफे के सामने सफेज जीप के पास एक आत्मी काला बैग लेकर खड़ा है उसे जल्दी से फोल पर बुलाओ कि अपका फोन है आख है अएठी को मरवाना चाहते हो पुलिस वालों को प्यों साथ लेकर आए अब आके लिए धस मिनिट में हजय अलीजू सिंटर पर पहुंचो अ है अ कर दो जो आज़ा मेरे फोन है एलो इंस्पेक्टर प्रताप जावास अब पाच मिनिट के अंदर लिबर्टी फोटो आर्ट पोँचो बरना झाल झाल चल्टे शॉरी में हुआ हैं अब एक मिनिट के अंदर पैदल भागते हुए मच्छी मार के पास जंक्यार्ड में पहुचो बंटे बंटे चाबाज इंस्पेक्टर प्रताप अब गायतरी सन्याल बहुत खोश होगी बैक को सामने फेक दो जल्दे बंटी तुम्हें मिल जाएगा लेकिन बंटी का है वो रहा बंटी अंकल! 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 आंकोल, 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 पंटी, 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 हाँ, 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 पंटी, मेरा पंटी, मेरा, हाँ, हाँ एक बात समझनी आई रमाकान, उस इंस्पेक्टर प्रताब ने तो तुमारा काम कर दिया था, फिर तुमने उस बच्चे बंटी को क्यों मरवाया पताता हूँ, इंस्पेक्टर प्रताब के नजर में बंटी को किड्नेप किस ने किया, ताइतरी ने, राइट, इंस्पेक्टर प्रताब को ड्रग का कंसाइनमेंट लाने के लिए किसने मजबूर किया, ताइतरी ने, और बंटी को किसने मारा, तुमने, जब, दस साल से मेरे दिल के करीब रहती हो, लेकिन मेरे दिमाग को अभी तक नहीं समझ सकी, अन्नाडी के अन्नाडी रहे गई विल्कुल शाले, हैं? पंटी के हत्या मैंने नहीं, गायतरी ने की है, गायतरी ने यही समझेगा इंस्पेक्टर प्रताप इसे कहते हैं मेंडक के हाथों मगरमच का शिकार अब इंस्पेक्टर प्रताप गायतरी को जिन्दा नहीं छोड़ेगा यहने बेटे के हाथों मा के हत्या पीटा खबरदार जो मुझे बेटा का मा पेटा रिष्टे चजबा इन सब शब्दों का हर्द तुम क्या जानो अरे तुम तो वो आरत हो जिसका साया भी किसी पर पड़ जाए तो उसे मौत के सिवा कुछ भी नसीब नहीं होता यह कौन देख रही हो तुम यह उसी मासूम पंटिका है जिसने मेरे बाहों में तड़ब तड़ब के दम तोड़ दिया पहले बाप फिर मा अरे पूरे परिवार का सरुनाश किया तुमने और अब तुम्हारी पारी है का इत्री तु जानता है तु किस पर गोली चला रहा है उस सौरत पर मा जो जहरेली शराप का धंदा करती है मासूम और गरीब लोगों की जिंदगी से खेलना जिसका पेशा है उस वारत पर मा जिसने मुझे मेरे फर्श से गद्दारी करने पर मजबूर किया, मेरे बंटी की जान ली, उस वारत पर मा जो और आ पर कलंक है कि जिसा अउरत के खूण से तु अपने इंतकाम की प्यास भुजाना हो चाहता है जिस आउरत से तुझे इतनी नफरत है बहु आउरत और कोई नहीं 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 रिवा कि तुम्हें कसम है उसे कुछ मत पता ना नहीं एक कसम के खातिर में रिष्टों का खिलवार नहीं होने दूगी कि यह क्या है माँ कि यह तेरी माँ है बेटी कि यह कि यह तेरी माँ जाव कि यह तो माँ इतन सुझ है इतन सुझ पेस है इतन सुझे है इतन सुझे है यह सच्छाए किसी दिए की दंग की तरह चुबी हुई है जिस घर में कानून कीता की तरह पढ़ाया जाता था उस घर की लड़की ने जुन का रास्ता क्यों अपनाया मुझे आज भी वो दिन याद है चाला चोली और घागरा रंग डालो ना चोली और घागरा रंग डालो ना मेरी अंग अंग सिया रंग डालो ना ओली का दिन है सब बाप है ओली का दिन है सब बाप है मौका ये मिला तो खालो ना चोली और घागरा रंग डालो ना सेड़ी बहांग दाल ना हौली मेरा प्याला थोड़ी भ늦ालो ना फून में जवानी क्यूं मंग डालो ना होली का दिन है, सब माफ है होली का दिन है सब माफ है मौका है मिला तो मजा लोना लोना फाली मेरा प्याला थोड़ी फंग टालोना रंग होतों का मेरे चुदा के देख बत्यों मुझे मुश्कुरा के आज के दिन शरम नहीं करना रानी लोगों से क्या है कडरना ऐसा है तो मुझको अगनी बाहों में उठा बाहों में उठा के राजा को दिन में बिठा क्योंकि होली का दिन है सब माफ है मौका है मिला तो मजा लोना लोना फाली मेरा प्याला थोड़ी फंग टालोना लाल पेला हरा और नेला सबका सहरा है रंग रंगीला दिखना मेरी दोके में खजना दूसरी को नबाहों में भरना आज का दिन ऐसी गलती करवाने आता है कोई खुद आए तो फिर अपना क्या जाता है क्योंके ठोली का दिन है सब माफ है मौका है मिला तो मजा लोना लोना चुली और इसादरा रंग दालोना तुछ से कहना है कुछ पास आजा हाँ वे सबचती हुए शाल राचा मिल रहे हैं गले आज सारे हम क्या है ये आज देख ले सब दुनिया वाले कर किस किस के मूपे जाकर मारेंगे ताले अरे होली का दिन है सब माफ है मौका है मिला तो मजा लोना लोना मौका है मिला तो मजा लोना लोना मौका है पुलिस की मुखबरी करके हमारा माल पकरवाता है पर पकली हमारा बाव अ झमने हैं कि अजयार भॉटिए, भॉटिए! कर दो कर दो दो मुटिए, भॉटिए, बॉटिए! टार कि लुय में वह भुरीं पहुँ देख बहु देख देख उस इंस्पेक्टर ने तेरे भाए को बारा देख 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 तो उसे ने मार मार के मुझे यह बंद कर दिया मुझे बचाले बहु चप बख्वाज बन करा और चुप चाप हुआ बैट फिला पिला के इतना लंबा चाउडा किया और फाल त कि राम राम मैं रमाकान वागमारे नाम सुनावेगा आपने साब मराठी में शेर को वाग बोलते हैं और मारे का मतलब तो मालूमिच होएगा आपको इसलिए बोलने बड़ा अच्छा लगता है रमाकान वागमारे वागमारे साब हम रहता तो इस गाव में हैं लेकिन बंबई में वीटी स्टेशन पर अगर किसी ने अपना नाम लिया ना तो हमारे आदमी को लालबाग में पता चल जाता है कि किसने याद किया आप उनको पिलाहूस फुरास रोड बच्ची की बाड़ी में आठ सो रंडिया धंदा करती है आप उनका दस बारा चोटा मुटा क्लब है बीस पचीज दारू की बट्टिया है सब को राजी कुछी रख के बड़े शान से धंदा करता है साब आप उन बहुत शान से कभी किसी को कोई तकलिफ ने। लेगिन आपना यह भाई हैना सप बहुत हरामी हैं ।स में कोई न कोई लफड़ा सब कभी किसी को चाकू मार दिया किसी को लुड़का दिया कभी किसी लड़की प्रेप कर दिया बापको मालगे साले का अपने मारा उसको बहँत अच्छा किया साचके ताउ सब मेरी कमाई का आदा हिस्सा साले के लफड़े निप्टाने में खतम हो जाता है लेकिन क्या करें साब एक ही भाई है माबापने बोला भाई को समालो समाल रहे हैं और फिर आप जैसे बड़े बड़े इंस्पेक्टरों की वज़े से वह कभी बारा गंटे से ज्यादा हवालात में बंद भी नहीं रहा अब बोलो साब उसको छोड़ने का कितना लेंगा आप मैं जो मांगूंगा शायद वो तु नहीं दे सकेगा वाख मारे अरे नहीं साब आप सिर्फ हुकुम करिये जो चाहिए आपके कदमों में लाकर रख दूंगा तो मुझे कफन लाते वाख मारे जिसे मैं तेरे भाई की लाश पे डाल सको क्योंकि सरकार ने अभी तक कुत्त इस्पेक्टर मैं फिर से कह रहा हूं कि तू नहीं जानता मैं कौन हूं अगर मैं चाहूं ना हराम साथे यह पुलिस टेशन ने तेरे बाग का पीकदार नहीं यह तू जहान चाहिए ठूक था पिरे आइंदा मेरे सामने ऐसी कोई बेहुदगी की तो मार मार कर में तेरा ऐसा होलिया बिगाडूंगा कि तेरे तमाम जुए खाने और शराब खाने की कमाई भी तेरे इल वाग मारे पिताजी मुनना नहीं मिल रहा अने सब जगह उसे धुनदा कहीं नहीं मिल रहा घब्राव नहीं बहु यहीं कहीं होगा चाहिए मैं तलाश करता हूं बहु पिताजी यह तुम क्या कह रही हो गाइतरी पस तुम जली से घर आजाओ वीस मेरा नाम है रमाकान्द वागमारे बोली के दिन मेरे भाई ने एक मर्डर किया था मालूम होएगा तेरे को उसका चश्मदीद गवाए तेरा आदमी अगर तेरे आदमी की गवाए से मेरे भाए को कुछ हो गया पासी हो गई तो ये बच्चा क्या तेरे पूरे खांदान को शम्शान पहुचा दूंगा समझे बोल देना अपने आदमी को ले मुणना चुपो जाओ चुपो जाओ चुपो जाओ वैसे तेरा यह मुणना बहुत अच्छा है बहुत पसंद आया आपने को खिला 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 जिला उसको, ढरमत उस्में जहर नहीं है चले जो कात्री कात्री कौन मारेगा को मार दाले गाल कोई नहीं गाल को अधरी आपको गायतरी समालो अपने हापको कोई नहीं मारेगा कि अगर पुर्म को से डं़ें लगा तो पिरूंपल गते बंगए होगा कुछ नहीं होगा खो अ मेर अध्या मात बोल रहा हूं रामजादे और तो अगर तू तो नहीं मेरे बच्चे की और आँख उठा कर भी देखा तो मैं तेरी आँखें फोड़ दूँगा रे आँख तो उठेगे इंस्पेक्टर क्योंकि तेरा बच्चा बहुत खुबसूरत है यार ओनर मैंने गीता पर हाथ रखकर कसम खाई है कि मैं जो कुछ भी कहूंगा सच कहूंगा और सच यह है यार ओनर कि मुल्जिम अमरकांट एक लिस्टेट क्रिमिनल है लोगों को मारना पीचना उनकी जगहों पर जबरदस्ती कब्जा करना जुए और शराब की अड़े चलाना जिस्म फरोशी के धंदे करना इसका खांदानी पेशा है जब पुलिस के मुख्बिर हरी परशाष श्रिवास्तव ने इसका परदाफास करने की कोशिश की तो यार ओनर इसने खोली के दिन सैक्ड़ों लोगों के सामने बड़ी बेरहमी के साथ उसका कट्ल कर दिया जिसका चश्म अदीद कवा सिर्फ मैं ही नहीं वह सभी लोग हैं जो वहां मौजूद थे यार ओनर इसलिए मेरी अधालत से दर्खासत है कि मुल्जम के साथ रियायत न बढ़ती जाए और इसे सजाए मौत दी जाए वकीलों की जिरह, इस्पेक्टर अर्जुन की कवाही और सबूतों को मदे नज़र रखते हुए अदालत अमरकांद को मुझरिम करार देती है अमरकांद ने अपने होश औहवास में हरी परसाद श्रिवास्तव का खून किया लिहाजा अदालत इस फैसले में पहुंची है कि अमरकांद को दफ़ा 302 के तहट सजाए मौत दी जाए खाहँ अजर फिराओमांची पातों सब्सक्रेख वोब arcाण तुम जाओ यहां से ही लगाँ आखे लूहरा है टो तो ही जा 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 ताली लूहरा है लूहर छप्रेक लिग्रार लुदास, जा लूसे टूहरा है हम जा ऑन जाखी तो ही बहुंत! कि टाहुँ जब दोगा। कि अचले थाँ कि अचले कि अचले को प्सक्ता चाहुँ अचले का अचले को जाँ हुआ। क्या हुआ? माड़ा, जप्को माड़ा, नेरे पाधी को, नने को, देसर को, जप्को माड़ा, नुए निरा बच्च, कर दो जया हुआ। कर दो जब कर दोग को, जप्को माड़ा, कर दो जब एक उवमाधा हुआ। कर दो दो, बच्को माड़ा, कि शूट गई हित्व जल्दी व्हारा मच्या तुम्हारा भॉंचर मच्छ केट आप भागो जल्दी हुआ अर्थे मुन्हा आ पूंदा कि अ IS मुझरिम के पीछे भागते भागते मैं खुद जुन के रास्ते पर इतना आगे निकल गई जहां से अब लोटना नमुम्किन है सिंदा हूँ तो सिर्फ इसलिए कि पदला ले सको अपने पती का अपने सहसुर का निकाल दीजिए अपने दिमाग से यह खायाल अगर हर इंसान अपने इंतकाम के लिए हत्यार उठा ले तो यह दुनिया कुरुक्षेतर का मैदान बन जाए अब भी वक्त है अपने आपको कानून के हवाले कर दो मैं वादा करता हूँ कि आपके साथ इंसाफ होगा नहीं बेटे मैं तुम्हारा मश्वरे नहीं मान सकती तुम अपने फर्ज से मजबूर हो हर मैं अपने जजबाद से तुम शादिया के नहीं करोगे लेकिन बंटी का खूल मैंने नहीं किया था साथियो मैं आप सब की एहसान मंद हूँ जो मुझे आप जैसे लोगों का सही योग मिला इस ओगनाइजेशन की भलाई के लिए आपने जो कुछ भी किया है वो बुलाय नहीं जा सकता इसके लिए आपने बड़ी से बड़ी खुर्बानी दी है हर पल हर कदम पर मेरा साथ दिया है लेकिन आज मुझे बहुत दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि अब हमारा साथ बहुत दिनों तक नहीं रहेगा रामकांद की मौत मेरी जिन्दगी का मकसद है उसे खत्म करने के बाद मैं आपने आपको पुलीस के हवाले कर दूँगी यही मेरा आखरी फैसला है अमरा बात सुनो मिस्टर रामकांद तुम्हें मर कर गेत्री अपने आपको पुलीस के हवाले करने वाले है लेकिन ऐसा नहीं कर सकती मैं उसे खत्म कर दूँगा नहीं जुड़ यह सब कुछ तुम हमारे उपर छोड़ दो और काम की बात करो सिर्फ काम की बाग मारे प्लाब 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 दो धूँए कर राद कर वार्छ कूप्र कर दो तक है कि म бокे अधुर मुड़ीट में वrit़ अलусов है परका विय बुर्ण हो मर फटेक युलाया वियुलाया वियुला-ई यह अष्छा युला-णुला। यह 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 युला हो बाफ युलाए युला-ई लोमडी कितनी भी उचले वो चीते से उची छलांग नहीं मार सकती तुझे नहीं मालूम यमराज ने मुझे गित की उमर दे कर भेजा है ताकि मैं तुझे नोच नोच कर खाऊ बेटे, बेटे, तेरी माँ को किसीने बोली मार दी है तुझे मेरे साथ अस्पताल चल नहीं मा मेरा उससे कोई रिष्टा नहीं क्या जिस आउरत ने तुझे जनम दिया है उसका तुझे कोई रिष्टा नहीं है वो तेरी माँ है माँ लेकिन कानून की नजर में वो सिर्फ एक मुझ्रमा है मुझे किसी पुलिस अफसर की दलिले नहीं एक बैटे का फैसला सुनना है तो सुनलो मा तुमे जिस बैटे की तलाश है उसे ये पुलिस अफसर नहीं चानता वा बैटे वा बीस साल तुझी सीने से लगा कर पाला मैंने लेकिन तुझे मा की ममता समझा नहीं सकी और कुछ साल से तेरी जिसम पर ये वर्दी क्या आ गई तो इसकी भाशा बोलने लगा है बैटे मा के आसू उसके दामन पर नहीं आवलाद के दिल पर गिरते है लेकिन तेरे दिल पर तो उस औरत का खून भी असर नहीं कर सका तो फिर तो उस दूद का भरम क्या रखेगा जो तुने किसी अजने भी औरत की चांती से पिया है लेकिन पर विरते है और दो अजया है बु', खुध時 कल दो, को कि लिए सös हमेंक। झाहाँ. कि भूप्यों को दो एका उन्वश कर गदारे कि अन्यों के लिएकार अर्वाद है या कि उन्यों कि जो चूदार बाहुन के पड़ Absolute झाल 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 झाल